Welcome to back our YouTube channel. मैं फिर से तुम लोगों के लिए एक नया जॉब का रिक्वायरमेंट लेके आ गई हूँ। बेसिकली जो जॉब का रिक्वायरमेंट आ रहा है तुम्हारा RKC INFRABUILT PVT LTD, okay. जहाँ पे मैं इन लोगों का प्रोफाइल थोड़ा सा दिखा देती हूँ कैसा काम होता है। बेसिकली इन लोगों का जो बिजनेस प्रोफाइल है रोड्स एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, ओके। जहाँ पे इन लोगों का बेसिकली ये जो कंपनी है, दिस कंपनी तुम्हारा एस्टेब्लिश्ड हुआ था, यहाँ पे देख सकते हो तुम्हारा 1992 में, ओके। 1992 इन लोगों का जो कंपनी है एस्टेब्लिश्ड हुआ था, ओके। दैट्स मीन तुम्हारा फाउंडेड हुआ था तुम्हारा 1992 में। इन लोगों का जो हेड क्वार्टर है वो तुम्हारा गुजरात में है और ये जो इंडस्ट्री है बेसिकली तुम्हारा CIVIL इंजीनियरिंग इंडस्ट्री, ओके। जहाँ पे तुम देख सकते हो इन लोगों का जो क्लाइंट है यहाँ पे देख सकते हो आवर क्लाइंट करके मेंशन है यहाँ पे, जैसा यहाँ पे देख सकते हो एन एच ए आई, देन तुम्हारा बहुत सारे ही है, देन तुम्हारा जी आई डी सी, ओके, देन तुम्हारा airport authority of India, V M C, okay, then तुम्हारा government of Gujarat, okay, then M A M C, ऐसा करके इन लोगों का क्लाइंट है। ये तुम्हारा रेपुटेड कंपनी है, यहाँ पे तुम्हारा जॉब लगेगा तो प्रॉब्लम कुछ नहीं होगा। तो और एक चीज़ बात है, यहाँ पे जैसा मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट तो बता देती हूँ, जैसा तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं होता है, ठीक है। तो पहला जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे तुम्हारा जिन लोग इंजीनियरिंग डिप्लोमा कंप्लीट किए उन लोग भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, और जिन लोग जिन लोग तुम्हारा डिग्री इन इंजीनियरिंग स्ट्रीम है उन लोग भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ओके। दैट्स मीन तुम्हारा diploma engineer and degree engineer यहाँ पे एलिजिबल है। नेक्स्ट जो पॉइंट है यहाँ पे बहुत सारे ब्रांच एलिजिबल है, जैसा देखेंगे CIVIL, देन तुम्हारा इलेक्ट्रिकल, देन तुम्हारा मैकेनिकल ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है, okay. Civil, electrical and mechanical branch यहाँ पे एलिजिबल है। यहाँ पे फ्रेशर्स के लिए वैकेंसीज नहीं है, बट यस एक्सपीरियंस होल्डर के लिए वैकेंसीज है, जिसके पास एक्सपीरियंस है उन लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ओके। बट फ्रेशर्स के लिए वैकेंसीज नहीं है, sorry to say that, but freshers के लिए मैं बहुत सारे वैकेंसीज पोस्ट कर चुकी हूँ, जाके चेक कर सकते हो। बट इस बार मैं एक्सपीरियंस होल्डर के लिए वैकेंसीज लेके आई हूँ। और एक चीज़ बात है, बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है जैसा तुम्हारा सैलरी पैकेज मेंशन नहीं करते, तो थोड़ा सा मैं बता देती हूँ सैलरी पैकेज कैसा मिलता है, अप्रोक्सीमेटली मैं बता देती हूँ। तो उसके बाद तो तुम्हारा डिपेंड करेगा तुम्हारा एक्सपीरियंस के ऊपर तुम्हारा सैलरी, बट यहाँ पे मिनिमम तुम्हारा 2.6 एल पी ए से हो होके तुम्हारा लास्ट तुम्हारा fourteen point, fourteen point seven L P A तक तुम्हारा सैलरी पैकेज मिल सकता है, ओके। उसके बाद तुम्हारा कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, depend upon your experience, okay. But तुम्हारा मिनिमम 2.6 एंड मैक्सिमम तुम्हारा 14.7 एल पी ए तक तुम्हारा सैलरी पैकेज मिल सकता है, ओके।
तो थोड़ा सा डिटेल्स में इन दिस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। चलो लेट्स स्टार्ट. करने से पहले एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ, this is my YouTube channel Job go for you. जिन लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, यहाँ पे जो रेड कलर का दिखाई देगा यहाँ पे जाके क्लिक कर देना। इसमें क्या होगा, तुम्हारा सब्सक्राइब हो जाएगा। आफ्टर दैट यहाँ पे जो बेल आइकॉन है यहाँ पे जाके क्लिक करके उसके बाद तुम्हारा जो ऑल है यहाँ पे जाके क्लिक कर देना। इसमें क्या होगा, तुम्हारे सारे नोटिफिकेशन तुमको दिखाई देगा, जितने सारे मैं वीडियो अपलोडेड करेंगे सारे नोटिफिकेशन तुमको दिखाई देगा। ओके फ्रेंड, यहाँ पे देख सकते हो जो नोटिफिकेशन है, जहाँ पे तुम देख सकते हो टोटल यहाँ पे फोर साइट के लिए वैकेंसीज निकल के आ रहे हैं। ओके, देन यहाँ पे तुम्हारा बहुत सारे पोजीशंस के लिए वैकेंसीज है, जैसा देखेंगे ए जी एम प्रोजेक्ट के लिए, जैसा बी ई CIVIL ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है। एक्सपीरियंस बोल रहे हैं फिफ्टीन टू एटीन ईयर्स एक्सपीरियंस होना चाहिए in overall project management, resource planning, project planning and management control administrations. Okay, next तुम्हारा ये वाला हमारा मतलब नहीं है तो नहीं डिस्कस करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो तुम्हारा सीनियर मैनेजर कॉन्ट्रैक्ट करके है, जहाँ पे तुम्हारा बीई CIVIL और डिप्लोमा CIVIL यहाँ पे एलिजिबल है। एट टू टेन ईयर्स यहाँ पे एक्सपीरियंस मांग रहा है, दैट्स मीन मिनिमम एट मैक्सिमम तुम्हारा टेन ईयर्स यहाँ पे एक्सपीरियंस मांग रहा है। जीरो एट से तुम्हारा टेन ईयर्स तक तुम्हारा एक्सपीरियंस मांगा है, जहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट्स एंड क्लेम के ऊपर तुम्हारा एक्सपीरियंस होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं तुम्हारा मैनेजर के लिए वैकेंसीज है। ओके, जहाँ पे तुम्हारा बीई और डिप्लोमा MECHANICAL और इलेक्ट्रिकल ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है, जहाँ पे तुम्हारा five years more than five years यहाँ पे एक्सपीरियंस बोल रहे हैं, दैट्स मीन तुम्हारा five plus experience, that's mean तुम्हारा फाइव ईयर्स से ज़्यादा थोड़ा सा एक्सपीरियंस होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं तुम्हारा मैनेजर के लिए है, प्रोक्योरमेंट के लिए है, जहाँ पे CIVIL और MECHANICAL और इलेक्ट्रिकल ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है। एमबीए करके यहाँ पे मेंशन किए, MBA with material management will be added advantage, but yes जिसके पास नहीं है तो अप्लाई कर सकते हो, बट एमबीए होगा तो एडवांटेज मिलेगा। एक्सपीरियंस यहाँ पे देख सकते हो फाइव टू एट, यहाँ पे zero five to zero eight experience यहाँ पे मांग रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं तुम्हारा सीनियर इंजीनियर प्रोजेक्ट के लिए है, जहाँ पे तुम्हारा बीई CIVIL और डिप्लोमा CIVIL यहाँ पे एलिजिबल है। यहाँ पे भी एक्सपीरियंस मांग रहे हैं जीरो एट टू टेन ईयर्स यहाँ पे एक्सपीरियंस मांग रहे हैं। कंस्ट्रक्शंस ऑफ स्ट्रक्चर्स के ऊपर तुम्हारा एक्सपीरियंस होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं तुम्हारा प्लानिंग डिपार्टमेंट के लिए भी वैकेंसीज है। यहाँ पे देख सकते हो सीनियर इंजीनियर प्लानिंग, जहाँ पे तुम्हारा M E in construction management और बीई CIVIL यहाँ पे एलिजिबल है। That's mean BE CIVIL apply कर सकते हो और M E in construction management भी यहाँ पे एलिजिबल है। प्राइमावेरा सिक्स के ऊपर तुम्हारा सॉफ्टवेयर का नॉलेज होगा तो तुम्हारा एडवांटेज मिलेगा। एम एस प्रोजेक्ट का भी नॉलेज होना चाहिए। फाइव टू टेन ईयर्स यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा है for the project planning डिपार्टमेंट में। नेक्स्ट आते हैं तुम्हारा सीनियर इंजीनियर के लिए है, यहाँ पे देख सकते हो quality, uh, surveyor and billing department में है, जहाँ पे तुम्हारा बीई CIVIL और डिप्लोमा CIVIL यहाँ पे एलिजिबल है। यस, 5 टू 8 इयर्स यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा है। नेक्स्ट आते हैं तुम्हारा सीनियर इंजीनियर के लिए है, तुम्हारा टेंडर एंड एस्टिमेशंस में डिपार्टमेंट होना चाहिए। जैसा यहाँ पे देख सकते हो एम ई स्ट्रक्चरल और ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग जिन लोग कंप्लीट किए उन लोगों के लिए दिस वैकेंसी है 5 टू 7 इयर्स यहाँ पे एक्सपीरियंस मांग रहा है इन हाईवे और इंफ्रास्ट्रक्चर में। नेक्स्ट आते हैं तुम्हारा सीनियर इंजीनियर के लिए वैकेंसी है पी एंड एम, जहाँ पे तुम्हारा बी CIVIL और डिप्लोमा CIVIL एलिजिबल है, यहाँ पे 5 टू 10 इयर्स यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा है। उसके बाद यहाँ पे जितने सारे वैकेंसी है सारी चीज़ के लिए तुम्हारा 5 टू 10 इयर्स यहाँ पे एक्सपीरियंस मांग रहा है। जैसा तुम्हारा देख सकते हो इंजीनियर सर्वे जैसा सेम, देन तुम्हारा engineer material and quality control, then तुम्हारा इंजीनियर प्रोजेक्ट, सारे चीज़ के लिए तुम्हारा 5 टू 10 इयर्स यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा है। जहाँ पे तुम्हारा देख सकते हो सारे चीज़ के लिए तुम्हारा बीई CIVIL और डिप्लोमा CIVIL यहाँ पे एलिजिबल है। ओके, नेक्स्ट आते हैं हाउ टू अप्लाई। पहला बात ही यहाँ पे देख सकते हो अप्लाई करने के लिए डायरेक्ट क्या करना पड़ेगा, सीवी भेजना पड़ेगा। बट यहाँ पे देख सकते हो सीवी के, सीवी भेजने के टाइम में प्रॉपर करके सब्जेक्ट लाइन मेंशन करना पड़ेगा, कौन सा पोजीशंस के लिए तुम अप्लाई करना चाहते हो। यहाँ पे बहुत सारे पोजीशंस के लिए वैकेंसीज है, उन लोगों को समझ में नहीं आएगा तुम कौन सा पोजीशंस के लिए अप्लाई करना चाहते हो, तो इसीलिए सब्जेक्ट लाइन प्रॉपर करके मेंशन कर देना इज मैंडेटरी। जहाँ पे तुम देख सकते हो position applied for, that's mean तुम्हारा इंजीनियर प्रोजेक्ट, देन तुम्हारा इंजीनियर सर्वे, कौन सा पोजीशंस के लिए तुम अप्लाई करना चाहते हो उसके लिए सब्जेक्ट लाइन मेंशन करना है। उसके साथ यहाँ पे देख सकते हो तुम्हारा current CTC, current CTC and expected CTC भी तुमको मेंशन करना पड़ेगा। ओके, और यहाँ पे देख सकते हो ये जो मेल आईडी, मेल आईडी है, दिस मेल आईडी में तुमको सीवी भेजना पड़ेगा। जिन लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो डायरेक्ट स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लेना और यहाँ पे भी स्क्रीनशॉट ले लेना जहाँ पे तुमको सीवी भेजना पड़ेगा। ओके, और जैसा यहाँ पे देख सकते हो उन लोगों का जो प्रोजेक्ट चल रहा है, जैसा यहाँ पे in the state of Gujarat, Maharashtra में इन लोगों का जो तीनों लोकेशंस में, तीनों स्टेट में इन लोगों का बेसिकली प्रोजेक्ट चल रहा है, तो इसीलिए इन लोग वैकेंसीज जारी किए। तो जिन लोग अप्लाई करना चाहते हो जाके अप्लाई कर सकते हो, मैं सारे डिटेल्स अच्छा करके मेंशन कर दी हूँ। ओके, और प्रॉब्लम कुछ नहीं होगा। और एक चीज़ बात है, सीवी के साथ, अ, कवर लेटर देने से इम्प्रेशंस अच्छा होता है, तो अभी तुम्हारा चॉइस है तुम क्या करोगी, बट मेरा सजेशन है कवर लेटर देना। ओके, सो और कुछ ज़्यादा नहीं बोलेंगे, बस इतना तक ही है। वीडियो अच्छा लगा तो पहले से लाइक करना और नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर से आएंगे एक नया जॉब अपॉर्चुनिटीज़ लेके। So bye, take care, all the best.